Sushant Singh Rajput case में AIIMS पैनल का बड़ा खुलासा, CBI को सौंपी जांच की रिपोर्ट। एक्टर Sushant Singh Rajput की मौत को साढ़े तीन महीने हो चुके हैं। मामले में सेंट्रल एजेंसीज CBI, ईडी और एनसीबी जांच कर रही है। सुशांत की मौत की गुत्थी जल्द ही सुलझती नजर आ रही है, क्योंकि AIIMS की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ है। Sushant Singh Rajput मामले में फॉरेंसिक रिपोर्ट में हत्या की बात को सिरे से खारिज कर दिया गया है। अब CBI इसमें आत्महत्या के एंगल से जांच करेगी। दिल्ली की AIIMS मेडिकल टीम के सूत्र से मिली जानकारी के मुताबिक डॉक्टरों ने जहर देने की किसी भी थ्योरी से इनकार किया है, जिसका दावा Sushant Singh Rajput के परिवार ने किया था। AIIMS डॉक्टर्स की टीम ने सोमवार को CBI के साथ अपनी जांच रिपोर्ट साझा की थी, जिसमें कूपर हॉस्पिटल के तथ्यों को भी ध्यान में रखा गया है। AIIMS की रिपोर्ट मिलने के बाद अब CBI आत्महत्या के एंगल से जांच करेगी। जांच में देखा जाएगा कि सुशांत ने किन वजहों से आत्महत्या की है या फिर क्या उन्हें किसी ने आत्महत्या करने के लिए उकसाया था। सूत्रों ने बताया है कि AIIMS के डॉक्टर्स पैनल ने अपनी जांच पूरी कर ली है और यह फाइल बंद करने जा रही है। फॉरेंसिक जांच से जुड़ी सारी रिपोर्ट्स CBI को सौंप दी गई है। CBI को इस बीच अगर हत्या का कोई भी पहलू नजर आता है तो वो आईपीसी की धारा 302 जोड़ेगी, जो इरादतन हत्या के तहत लगाई जाती है। Sushant Singh Rajput के परिवार ने सुशांत की गर्लफ्रेंड rhea chakraborty के खिलाफ एक्टर को मानसिक रूप से प्रताड़ित करने का और पैसों की हेराफेरी करने का आरोप लगाया था। परिवार का कहना है कि सुशांत की हत्या में rhea chakraborty मुख्य रूप से शामिल थी। CBI ने अभी तक इस मामले में 20 लोगों से पूछताछ की है। जांच एजेंसी सीज किए गए laptop, hard drive, digital camera और दो मोबाइल फोन की जांच कर रही है। पिछले हफ्ते सुशांत के परिवार के लॉयर vikas singh ने कहा था कि CBI ने जांच में देरी की वजह से Sushant Singh Rajput की हत्या को आत्महत्या में बदलने का फैसला लिया है। AIIMS टीम का हिस्सा रहे डॉक्टर ने मुझे पहले ही बता दिया था कि मेरे द्वारा भेजी गई तस्वीरें 200% बताती हैं कि ये गला घोटने से मौत है, आत्महत्या नहीं। हालांकि vikas singh के इन आरोपों को AIIMS की डॉक्टर्स की टीम ने नकार दिया था। जब से ये खबर आई है कि AIIMS की पैनल ने हत्या की थ्योरी को खारिज कर दिया है, सोशल मीडिया पे ऐसी खबरें हैं कि ये एक फेक न्यूज़ है। अब सुशांत के फैन और उनके परिवार वाले CBI और AIIMS के द्वारा ऑफिशियल कंफर्मेशन का इंतज़ार कर रहे हैं।